प्रश्न पाँच का छठा, निम्नलिखित का मान ज्ञात करें। प्रश्न है तीन बटा चार का घात तीन, फिर है पूरा पे घात दो, उसके बाद भागा तीन बटा चार का घात दो कोष्टक बंद गुना एक बटा तीन का घात माइनस दो गुना तीन का घात माइनस एक गुना एक बटा छः का घात माइनस एक। ये प्रश्न है। तीन बटा चार का घात तीन, फिर पूरा पे घात है दो, भागा तीन बटा चार का घात दो गुना एक बटा तीन का घात माइनस दो गुना तीन का घात माइनस एक गुना एक बटा छः का घात एक। तो इसका क्या करना है, मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे तीन बटा चार का घात छः भागा तीन बटा चार का घात दो गुना तीन का घात दो गुना एक बटा तीन गुना छः, इस तरह लिख लेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या है, तीन बटा चार का घात तीन है और पूरा पे घात दो है। तो जब घात पे घात हो, देखिए घात है पहले, फिर उस पे भी घात है, तो जब घात पे घात हो तो क्या किया जाता है, घात को गुना कर लिया जाता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तीन और दो को गुना कर लेंगे, यानी तीन दूना छः हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि तीन बटा चार पे घात तीन है, उसके बाद पूरा पे घात दो है, तो घात पे घात रहने पे घात को गुना कर लेते हैं। तो तीन गुना दो क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, यानी तीन बटा चार का घात छः हो जाएगा, भागा इसको लिख देंगे तीन बटा चार का घात दो, फिर बड़ा कोष्टक लगा देंगे, मंझला कोष्टक को हटा देंगे यहाँ पे से। अब यहाँ पे क्या है, घात माइनस में है, माइनस दो है यहाँ पे, एक बटा तीन का घात माइनस दो है, ठीक है। तो जब घात माइनस में हो तो एक बटा तीन का व्युत्क्रम यानी तीन लिख लेंगे, माइनस हटाने के लिए, ठीक है। तो तीन का घात दो हो जाएगा, क्योंकि घात माइनस में है तो माइनस हटाएंगे तो एक बटा तीन क्या हो जाएगा, सिर्फ तीन लिखेंगे, एक बटा तीन बन जाएगा तीन, यानी तीन बटा एक। तो बटा में एक नहीं लिखते हैं, सिर्फ तीन लिखेंगे, तो तीन का घात दो हो जाएगा गुना। अब तीन का घात माइनस एक है, यहाँ पे क्या है, तीन का घात माइनस एक है, तो घात में क्या है, माइनस है, तो माइनस जब हटाएंगे तो तीन क्या बन जाएगा, एक बटा तीन हो जाएगा। तो एक बटा तीन का घात एक लिखेंगे, तो घात एक लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो तीन का घात माइनस एक को हम लिख देंगे एक बटा तीन। उसी तरह एक बटा छः का घात माइनस एक है, तो यहाँ भी घात माइनस में है, तो माइनस हटाएंगे तो एक बटा छः बन जाएगा छः, और छः का घात एक हो जाएगा, तो घात एक लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो सिर्फ छः लिख लेंगे। तो इस तरह हम लिख लेंगे यहाँ पे। अब हम लिख लेंगे तीन बटा चार का घात छः माइनस दो गुना तीन का घात दो है, तो तीन का घात दो क्या लिखेंगे, तीन गुना तीन लिख लेंगे गुना एक बटा तीन लिख लेंगे गुना छः। तो देखिए यहाँ पे क्या है, भागा है, और तीन बटा चार यहाँ भी है, तीन बटा चार यहाँ भी है, तो भागा में क्या होता है, जब भागा में आधार यानी आधार जब बराबर हो, जैसे देखिए तीन बटा चार यहाँ भी है, तीन बटा चार यहाँ भी है, तो घात को घटा लेते हैं, यानी छः में से दो घटा लेंगे भागा में, क्योंकि आधार बराबर है तीन बटा चार तीन बटा चार, तो तीन बटा चार का घात हो जाएगा छः माइनस दो। भागा में क्या होता है, घात को घटा लेते हैं आधार बराबर रहने पे, और गुना में घात को जोड़ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे घात को घटा लेंगे तो छः माइनस दो हो जाएगा, यानी तीन बटा चार का घात छः में से दो घटाएंगे तो चार गुना, अब देखिए तीन से तीन कट जाएगा क्योंकि गुना में है, तो तीन से तीन काट लेंगे, तो यहाँ पे कितना बचा, तीन गुना छः बच गया, तो तीन गुना छः लिख देंगे यहाँ पे, ठीक है। तीन से तीन काट लेंगे, गुना में तिरछा कटता है, तो तीन बटा चार का घात चार है, यानी तीन बटा चार गुना तीन बटा चार गुना तीन बटा चार गुना तीन बटा चार, इस तरह लिख लेंगे, गुना तीन गुना छः। तो यहाँ पे क्या है, तीन बटा चार का घात चार है, यानी चार बार इसको गुना कर लेंगे तो कितना आ जाएगा। अब देखिए दो दूना चार काट लेंगे, दो तिया छः काट लेंगे, दो दूना चार, दो तिया छः काट लेंगे, तो तो बच गया यहाँ पे तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन, तो तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी तिया हो जाएगा दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस तिया हो जाएगा सात सौ उनतीस। तो यहाँ पे लिख लेंगे सात सौ उनतीस बटा, अब इसको गुना कर लेते हैं, चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, चौंसठ दूना एक सौ अट्ठाईस, तो तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन करने पे आ गया सात सौ उनतीस, और चार गुना चार गुना चार गुना दो करने पे आ गया एक सौ अट्ठाईस। तो इसका इसका उत्तर हो गया सात सौ उनतीस बटा एक सौ अट्ठाईस। तो इस तरह से इस प्रश्न को हल करेंगे।